निकाले नहीं आपने कपड़े, गजब गड़ दिये मेडम, मैं इतनी रात को लेने आया हूँ उस वाले होल में गुसाना था और कल आप इस वाले होल में गुसा की चले गए हेलो आप स्वागता मेरे यूट्यूब चैल पर तो आज मैं आप लोग को कुक्कु की वेब सीरीस रात्तरी की पूरी स्टोरी बताने वाला हूँ तो कहानी एक लड़की से स्टार्ट होती जिसका नाम पाकी था और उसने मुंबई में अकेले रहकर जॉब करने के लिए उस एक रूम लिया और अब वो इस रूम में आ गई थी और तब इसके दोस्त निया का फोन आता है और वो इससे पूछती है कि रूम मिला की नहीं सेटल हो गई की नहीं और ये बोलती है रूम मिल गया है और ये दुनों थोड़ी बहुत बाते करते हैं अब रात को खाने के बाद सोते हुए पाकी को बासुरी की बहुत तेर तेज आवाजी आ रही थी तो ये उटकर जाकर अपने बागल वाली से पूछती कि आपको कोई आवाजी आ रही है लेकिन बागल वाली बुलती है नहीं अब पाकी अंदर जाकर कान में रूई डाल कर सो जाती है अब अगली रात भी यही सब सेम सीन होता है और पाकी यह सब से काफे परिशान हो गई थी अब उसके अगली रात पाकी अपने बॉइफरेंड संजीव को साथ ले कर आती है जहां यह दोनों सेक्स करके अपना मनोरंजन करते हैं और अपनी प्यास को बुजाते हैं बोलती है एक अजीब चीज हुई जिस दिन में अपने बॉइफरेंड के साथ इंजॉय कर रही थी तब उसे यह आवाजे नहीं आई तो सनेह बोलती है तो रोज तब ऐसा ही किया कर तो यह बोलती है मेरा तो प्रेक अप हो गया है लेकिन सन्जीव नहीं तो कोई और सही अब अगली सुबह दो भी आता है तो यह उसे बोलती है रात को आने को और अब वो रात को आता है और पाकी उसे सामने से आउसर दे रही थी तो वो बंदा भी इसका अच्छे से फायदा उठाता है और यह दोनों बहुत देर तक सेक्स करते हैं और धोबी को तो मौज हो गए थे भाई साब और उस दिन भी वो आवाजे नहीं आती है और दोनों ने ख्लूव एंज़ॉय किया अब अगले दिन वो एक electrician को कुछ problem बताकर उसे बुलाती है और थोड़े double meaning वाले बाते करकर उसे सामने से line दे रही थी तो वो बंदा भी समझ गया था कि क्या चाती है और अब वो बंदा उसके बोलने से पहले उसे उठाकर bed पल ले जाता है और उसके पूरे मज़े लेता है और पाकी भी इसे खोव इंज़र करती है और आज भी वो आवाजे नहीं आती अब अगली रात ये एक पिज़र डिलिवरी वाले के साथ करवाती है और उसके अगली रात एक वाजमें से और रोजी ये चलता था और अब तक ये वाजे नहीं आई थी अब अगली दिन काम से वापस आने पर पाकी को पता चलता है कि बाजु वाली अंडी का पती मर गया है तो ये उनके घर जाकर थोड़ा दुख बाटती है अब इस रात इसने किसी को नहीं बुला और किसी के साथ नहीं किया तो इसे वापस से ये वाजे आने लगी थी और वहीं एपिसोड हो जाता है कातम मतलब स्टोरी में कोई सेंस नाम की चीज़ ही नहीं थी तो इसी के साथ वीडियो खतम होती है वीडियो पसंद है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दे और लाइक कर दे और कमेंट करके जरूर बता है कि आपको ये वेब सीरिस कैसे लगा